भारत की शर्मनाक हार हुई है न्यूजीलैंड के सामने। पहला टेस्ट मैच गवाया था और दूसरे टेस्ट मैच जो पुणे में खेला गया था उसमें भी भारत को एक करारी शिकस्त झेलनी पड़ी है। मैंने पहले उस पर बताया था कि अगर भारत ये टेस्ट मैच हार जाती है तो सीरीज भी गवा देगी। साथ ही साथ सीरीज के हारने के बाद बहुत सारे सवाल हैं जो खड़े होंगे और ये जो हार है ना, ये सब बहुत जब तक कोचिंग देते रहेंगे गौतम गंभीर उनको चुभेगी, और जब तक कैप्टनसी करते हैं रोहित शर्मा तब तक चुभेगी। जब तक क्रिकेट में एक्टिव है इस हार को कभी भुला नहीं सकते। ये तो क्रिकेटर हैं जो हारे हैं, लेकिन जो क्रिकेट फैंस है इस हार को पचा नहीं पाएंगे। न्यूजीलैंड ने, इस टॉम लाथम की टीम ने वो कारनामा किया है जो आज तक भारत में आकर के न्यूजीलैंड की ना तो स्टीवन फ्लेमिंग की टीम कर पाई, ना केन विलियमसन की टीम कर पाई, और तमाम जो टीमें आई हैं कैप्टन लेकर के, उनकी टीमें कभी भी भारत में टेस्ट सीरीज नहीं जीती थी। और यहां पर साल 2024 में कप्तान रोहित शर्मा की टीम को हराया है। रोहित शर्मा की टीम को हर क्षेत्र में परास्त किया है न्यूजीलैंड की टीम ने। और मत भूलिए कि इस टीम में केन विलियमसन भी नहीं है, उसके बावजूद भारत को हराया है। भारत में आकर के न्यूजीलैंड में हारते तो बातें अलग तरीके से होती और सिचुएशन दूसरी होती, लेकिन भारत में हारे हैं, निश्चित तौर पर सवाल तो बड़े खड़े होंगे और बहुत सारे जवाब हैं जिनके सवाल शायद ना तो कोच गौतम गंभीर के पास होंगे, ना तो चीफ सेलेक्टर अजीत अगरकर के पास होंगे और ना ही रोहित शर्मा के पास होंगे। अगर स्कोर कार्ड की बात करें तो भारत ने, न्यूजीलैंड ने पहले बैटिंग करते हुए दो सौ उनसठ रन बनाए थे और सात विकेट निकाले थे। वाशिंगटन सुंदर जो तीन साल के बाद वापसी कर रहे थे, बड़ा बड़ी तारीफ हुई थी कि शायद वाशिंगटन सुंदर का ये बहुत बेहतरीन गेंदबाजी है, लेकिन शायद न्यूजीलैंड की गेंदबाजी अभी भारत ने देखी नहीं थी। जब एक सौ छप्पन रन पर पूरी टीम ऑल आउट हो गई तो शॉक्ड हो गई, हर कोई शॉकिंग था कि ऐसे कैसे हो सकता है। न्यूजीलैंड 259 और भारत सिर्फ एक सौ छप्पन रन पर, और खास तौर से जब पिछले टेस्ट मैच में सिर्फ भारत छियालीस रन पर ऑल आउट हुआ था, इसी न्यूजीलैंड ने किया था। तो बहुत ही दयनीय स्थिति रही। और दूसरी पारी जो न्यूजीलैंड की रही 255 थी, भारत की दूसरी पारी थी 245 रन, और 113 रनों से न्यूजीलैंड ने दूसरा टेस्ट मैच भारत को हरा दिया और इतिहास में पहली बार भारत में टेस्ट सीरीज अपने नाम कर ली है। एक टेस्ट मैच बाकी है, अगर न्यूजीलैंड हार भी जाती है तो भी सीरीज न्यूजीलैंड के नाम रहेगी। लेकिन भारत के लिए अब तो पहली जो टेस्ट रैंकिंग थी वो भी चली गई है और डब्ल्यूटीसी फाइनल में जो पहुंचने की दावेदारी थी, फाइनल खेलने की दावेदारी थी, उस पर बहुत सारे सवाल खड़े हुए हैं। अभी भारत डब्ल्यूटीसी फाइनल के लिए क्वालिफाई कर नहीं पाया है। बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी सब कुछ डिसाइड करने वाला है, क्योंकि आपने घर में जो सीरीज थी उसमें सब कुछ खो दिया है। मिचेल सेंटनर को मैन ऑफ द मैच का अवार्ड दिया जिसके वो हकदार थे। एक बार बैटिंग पर नजर दौड़ा लेते हैं भारत के लिए कि दोनों पारियों में जो भारत के धुरंधर थे, भारत के शेर थे, जो आईपीएल में करोड़ों रुपए कमाते हैं, अनफिट रहेंगे पूरे साल भर, लेकिन आईपीएल खेलने के लिए फिट हो जाते हैं।
टेस्ट क्रिकेट खेलना हो तो ये लंदन चले जाते हैं, कहीं घूमने चले जाते हैं, लेकिन जब टेस्ट आ, जब आईपीएल होता है तो फिर वापस चले जाते हैं। ऐसा बहुत लोग कर चुके हैं। विराट कोहली उनमें सबसे ऊपर हैं। तो रोहित शर्मा जो थे ओपन करने आए यशस्वी जायसवाल के साथ, पहली पारी में डबल ज़ीरो था और दूसरी पारी में सिर्फ़ एक ज़ीरो था और आठ रन बनाए, लेकिन फिर भी ज़ीरो था, डबल डिजिट तक भी ना पहुँच सके। विराट कोहली एक रन बनाया था, एक ज़ीरो इनका भी था और दूसरी पारी में सत्रह रन बनाए, डबल डिजिट तक वो भी पहुँच गए हैं। बहुत बड़े उनतीस टेस्ट सेंचुरी इनके नाम है। महान बल्लेबाज सचिन तेंदुलकर का रिकॉर्ड तोड़ रहे थे, बहुत बड़ा बल्लेबाज इनको माना जाता है, बहुत बड़े आइकॉन है। यही इन्हीं की बात मैं कर रहा था कि इंग्लैंड चले जाते हैं छुट्टी मनाने के लिए और इधर टीम युवा है उनके भरोसे छोड़ करके। ऋषभ पंत थे, बड़ी चर्चा हो रही थी पहली पारी में अट्ठारह, दूसरी पारी में डबल ज़ीरो ऋषभ पंत। ईशान किशन को याद करिए, ऋषभ पंत से आगे सोचना पड़ेगा। यशस्वी जायसवाल टी ट्वेंटी बल्लेबाज, पहली पारी में तीस रन और जो दूसरी पारी थी उसमें ज़रूर सतहत्तर रनों की एक अच्छी पारी खेली है। आप जायसवाल को माफ भी कर सकते हैं, लेकिन टी ट्वेंटी की तरह नहीं खेल सकते, ये टेस्ट क्रिकेटर टेस्ट की तरह खेलना पड़ेगा। सरफराज खान ग्यारह रन पहली पारी, दूसरी पारी में नौ रन। मैं इस नाम को ज़रूर छोड़ सकता हूँ, युवा हैं, थोड़ा सा भरोसा दिखाना होगा। शुभमन गिल तीस रन बनाए और दूसरी पारी में तेईस रन बनाए। ये भारत की हालत है। रविंद्र जडेजा ने बनाए अड़तीस रन, बयालीस रन दूसरी पारी में। रविचंद्रन अश्विन ने चार रन और दूसरी पारी में अट्ठारह। वाशिंगटन सुंदर जो बहुत बड़ा अपने आप को ऑलराउंडर कहते हैं, गेंदबाजी तो बहुत अच्छी की, इनको भी माफ किया जा सकता है, लेकिन बैटिंग पर अभी काम करना पड़ेगा। अगर टॉप ऑर्डर फ्लॉप होता है, मिडिल ऑर्डर फ्लॉप होता है, तो फिर लो ऑर्डर को रन करने पड़ेंगे। अट्ठारह पहली पारी, दूसरी पारी में वाशिंगटन ने बनाए इक्कीस रन। रविचंद्रन अश्विन चार रन पहली पारी में, दूसरी पारी में अट्ठारह रन बनाए और शुभमन गिल को मैं बता चुका हूं तीस और तेईस रहा था। शुभमन गिल के लिए बहुत अच्छा नहीं कहा जाएगा, युवा है, लेकिन रिस्पॉन्सिबिलिटी जरूर रहनी पड़ेगी। मैच्योर हो गए हैं, युवाओं में सबसे सीनियर है। तो भारत को जरूर सोचना चाहिए। आपने बहुत जल्दी अजिंक्य रहाणे और चेतेश्वर पुजारा को ड्रॉप कर दिया, बहुत अच्छा कर रहे थे, इतना खराब नहीं था कि जो आज आप टीम खिला रहे हैं इनसे वो बेहतर थे। आपकी आईसीसी की कुर्सी चली गई है और रोहित शर्मा की कैप्टनसी पर हमेशा सवाल रहेगा। जब भी न्यूजीलैंड याद करेगा कि हमने भारत में टेस्ट सीरीज जीती थी तो रोहित शर्मा की कैप्टनसी में जीती थी। 113 रनों से एक बड़ी हार होती है और निश्चित तौर पर कुलदीप यादव को प्लेइंग इलेवन में होना चाहिए था। चार स्पिनर के साथ भारत जाता तो बेहतर होता। एक पेसर जो है ना बुमराह के अलावा बिल्कुल न्यूट्रल नजर आता है। जहीर खान जब हुआ करते थे इंडिया में टेस्ट मैच, इंडिया में इंडिया जब खेलती थी तो एक एक पेसर सौरभ गांगुली केवल खिलाते थे, वो तो हुआ करते थे जहीर खान, और बाकी स्पिनर शामिल रहते थे। या फिर आप एक एक्स्ट्रा बैट्समैन के साथ जाइए, क्योंकि स्पिन जब विकेट रहता है ना, टर्न करता है, तो आपके तीन स्पिनर पर्याप्त है, एक पेसर पर्याप्त है और एक या दो ऑलराउंडर रहते हैं। तो आप एक एक्स्ट्रा बैट्समैन के साथ जाते तो शायद इस टेस्ट मैच में आप जीत जरूर जाते।
वो फंडा छोड़ दीजिए कि चलता है कि यार पाँच टेस्ट में पाँच गेंदबाजों के साथ बिल्कुल उतरना चाहिए, फलाना ढिमाका सिर्फ़ इतने बैट्समैन होने चाहिए। मैं इन चीज़ों पर यकीन नहीं करता। अगर विकेट थोड़ा सा टर्निंग है तो वहाँ पर जो एक्स्ट्रा बैट्समैन होता है वो कारगर होता है। यहाँ पर विकेट किसने लिए? सिर्फ़ दो ही बॉलर विकेट लेकर के चले गए। पर्याप्त था, रविंद्र जडेजा को विकेट पहली पारी मिले नहीं, दूसरी पारी में ज़रूर चटकाए हैं। तो इस तरीके से मुझे लगता है कि जो आखिरी टेस्ट मैच होगा वहाँ पर एक एक्स्ट्रा स्पिनर के साथ जाएँ या फिर एक एक्स्ट्रा बैट्समैन के साथ जाएँ। पेसर्स जसप्रीत बुमराह के साथ रहना चाहिए। आपको क्या लगता है इस जो भारत की जो हार हुई है इतनी आसान थी नहीं है, जितना आसान शायद आपको समझ में आ रहा ना, इतनी आसान ये हार है नहीं, बहुत चुभने वाली है यार। और आपने इस टेस्ट मैच से पहले, रिज़ल्ट आने, आने से पहले पता था, अजीत अगरकर को पता था अच्छे से कि टीम का अनाउंसमेंट करना पड़ेगा क्योंकि भारत हारने वाली है, और टीम का अनाउंसमेंट कर दिया। कुछ चेंज हो सकते थे, केएल राहुल फिर वापस आ गए। मैं अगले वीडियो में इस पर बात करूँगा, लेकिन 113 रनों से भारत हारा है, तीन टेस्ट मैचों की सीरीज न्यूजीलैंड जीत गई है और क्रिकेट इतिहास में पहली बार ऐसा किया, 1955 से शुरुआत की थी न्यूजीलैंड ने भारत के टूर की, और पहली बार न्यूजीलैंड भारत में कोई टेस्ट सीरीज जीता है।